बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद सलमान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Master Coaching Center। आज की जो वीडियो है वो है केमिस्ट्री के numerical की और केमिस्ट्री के numerical चैप्टर नंबर 8 के हम numerical करेंगे। मेरे चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। चैप्टर नंबर 10 के इंपॉर्टेंट numericals हैं। ये भी वीडियो बहुत शॉर्ट है क्योंकि ज़्यादा numerical नहीं है। तो अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले फार्मूला समरी पर जाएंगे कि हमारे पास इस चैप्टर में कौन-कौन से फार्मूला यूज़ होने हैं। अच्छा, जो फार्मूला यूज़ होने हैं वो मैंने यहाँ साइड में लिखे हैं। एक तो molarity जो हमने लास्ट यूज़ किया है चैप्टर में, चैप्टर नंबर 8 के अंदर। उसके बाद अगर मैं बात करूँ molality, molarity के बाद एक numerical है हमारे पास molality का। इसमें molality का फार्मूला है mass of solute multiply by 1000 divided by molecular mass multiply by gram of solvent. तो सॉल्यूट और सॉल्वेंट वो चीज़ होती है जो कम मिकदार में वो सॉल्यूट और जो ज़्यादा मिकदार में वो सॉल्वेंट। mole fraction के फार्मूले हैं। mole fraction अगर ए निकालना होगा तो इस फार्मूले को यूज़ करेंगे, बी निकालना होगा तो इसको। रोल्स लॉ का फार्मूला है delta P P O X two और P P O X one. इसमें P O pressure of A होगा, प्रेशर ऑफ गैस ए, और खाली P pressure of gas B, और delta P change in pressure. सही। तो numerical जब यूज़ करेंगे इसको तो आपको फार्मूला और अच्छे से समझ आएगा। सही। अभी हम इन क्वेश्चंस करते हैं। पहले जो इंपॉर्टेंट numerical तो ये है, बुक वाले numerical इसमें इंपॉर्टेंट इस वजह से नहीं लिखे क्योंकि बुक वाले numerical आप खुद प्रैक्टिस कर सकते हो। इन्हीं के सवाल जैसे क्वेश्चन नंबर 3 से लेके 7 तक के सवाल हो, जैसे बुक के सवाल है। सही। तो पहले डेटा बनाते हैं। हमें दिया 6.2 of caustic, 6.24 gram of caustic soda is dissolve in water and solution is made of 100 centimeter of volumetric flask. Determine the concentration solution of molarity. तो डेटा कंप्लीट करता हूँ। सबसे पहले सवाल में हमें दिया mass of caustic soda 6.24 gram of NaOH दे रहा है, तो molecular mass निकाल लेंगे किसका, NaOH का। सोडियम का 23, हाइड्रोजन का 1, ऑक्सीजन का 16, इन सबको ऐड कर लेंगे तो 40 आ जाएगा। सही। फिर आगे वॉल्यूम गिवन है 100 सेंटीमीटर क्यूब। हमें molarity निकालनी है, मतलब कैपिटल एम से लिख लेते हैं और आगे मेंशन करके molecular mass और molarity का सिंबल सेम आ रहा है, molarity. तो ये फॉर्मूले पे आ जाते हैं।
Molarity equals to mass multiply by 1000 divided by molecular mass multiply by volume. Mass हमारे पास है 6.24 multiply by 1000 divided by molecular mass 40 है और ये 100 है। सॉल्यूशन के लिए देखो एक ज़ीरो ये कट गया, ये इस ज़ीरो से कट गया, ये ज़ीरो इस ज़ीरो से कट गया, तो आपके पास बचा 6.4, 6.24 डिवाइडेड बाय 4। सिंपल इन दोनों को आप डिवाइड कर दोगे तो 6.24 डिवाइडेड बाय 4, तो ये आ गया 1.56। तो ये आपके molarity निकल गए, सही है। तो ये आंसर आसान था। तो इस चैप्टर के numerical इजी और छोटे हैं। Molarity के लिए हम सिंबल एम लगाते हैं इसका, सही है, और यूनिट सॉरी। आगे क्वेश्चन बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। An aqueous solution 1.2 molality, अब molarity गिवन है, is prepared by dissolving some amount of oxalic acid into 745 gram of water. Determine the mass of oxalic acid in solution, molecular mass of oxalic acid. तो ये तो सवाल का डेटा पहले कंप्लीट करते हैं कि भाई डेटा में हमें क्या-क्या चीज़ें दी हुई है। Molarity गिवन है 1.2, आपको दे रहा है मास ऑफ वाटर। वाटर आपका क्या होता है, सॉल्वेंट, तो मास ऑफ सॉल्वेंट गिवन है, mass of solvent 475 gram. Determine the mass of oxalic acid. Oxalic acid आपका होगा सॉल्वेंट, सॉरी सॉल्यूट। एक चीज वाटर सॉल्वेंट है और ये सॉल्यूट, जो चीज कम मिकदार में होगी। और सवाल को अगर आप पढ़ो तो बता रहा है कि oxalic acid को डिसॉल्व किया, इसका मतलब लाजमी जब डिसॉल्व किया तो कम अमाउंट में होगा, तो मास ऑफ सॉल्यूट आपको पूछ रहा है। फिर आपको मॉलिक्यूलर मास दे रहा है कैपिटल एम 126 ग्राम पर मोल। तो फार्मूला यूज करते हैं molarity का। Molarity का formula mass of solute multiply by 1000 divided में होता है mass of solvent multiply by volume. Sorry volume यहाँ पे नहीं होता, यहाँ पर आपके पास क्या होता है, ग्राम ऑफ सॉल्वेंट यहाँ पर होता है, और यहाँ पर मैंने मॉलिक्यूलर मास लिखना था तो यहाँ मास ऑफ सॉल्वेंट लिख दिया।
Molecular mass. तो वैल्यू देखते हैं किसकी पता है, molarity पता है 1.2। मास ऑफ सॉल्यूट हमें फाइंड करना है, इसको एम से लिख लेते हैं। सही, यहाँ पे लिखना चाहो तो सिंबल लिख दिया करो तो आसान हो जाता है। 1000 मॉलिक्यूलर मास हमें गिवन है 126, ग्राम ऑफ सॉल्यूट, ग्राम ऑफ सॉल्वेंट गिवन है 475। ये दोनों वैल्यू डिवाइड में दूसरी तरफ ले जाऊंगा, मल्टीप्लाई में आ जाएगी, तो 126 मल्टीप्लाई बाय 475, सही है, और 1000 अगले स्टेप में ले जाऊंगा। तो इन सबको मल्टीप्लाई कर देता हूँ मैं, 1.2 मल्टीप्लाई बाय 126 मल्टीप्लाई बाय 475, तो ये आ गया 71820। इसको आप डिवाइड कर दोगे 1000 से, तो ये आ गया 71.82। तो मास आपके पास आ गया 71.82, मास का यूनिट जी एम। सही, तो ये आपका आंसर आ गया यहाँ पर molarity का, molarity के सवाल में मास का। नेक्स्ट एग्जांपल है, सवाल में क्या गिवन है, 85 gram of glucose dissolve in 72 gram of water in solution, calculate the mole fraction of glucose and water. तो सवाल में अगर आपको देखो तो मास गिवन है glucose का, मास गिवन है वाटर का, और mole fraction पूछ रहा है। mole fraction निकलता है मोल्स की मदद से, ये चीज़ याद रखना। तो यहाँ पर हम डेटा में कंप्लीट करते जाएंगे। मास गिवन है glucose का, तो इसको हम ले लेते हैं ए पर। तो आप अपने साथ रफ वर्क में कहीं लिख सकते हो, याद रहेगा आपको। आपने glucose ए पर लिया है और वाटर बी पर लिया है। तो मास ऑफ ए आपको गिवन है 45 ग्राम, मास ऑफ वाटर आपको गिवन है 72 ग्राम। अब आपको इस सवाल में ये पता होना चाहिए कि glucose का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six, इसका molecular mass आप सॉल्व करोगे 60 आएगा। वाटर का होता है एच टू ओ, इसका molecular mass सॉल्व करोगे 18 आएगा। सही है, ये चीज़ आपको आनी चाहिए। तो मोल्स ऑफ ए निकालने के लिए मास ऑफ ए को डिवाइड कर देंगे मॉलिक्यूलर मास ए से। तो मास ऑफ ए है 45, मॉलिक्यूलर मास ए है हमारे पास 60। इसी तरह मोल्स ऑफ बी निकालेंगे तो मास ऑफ बी को डिवाइड कर देंगे मॉलिक्यूलर मास बी से, 72 डिवाइडेड बाय 18। चलिए दोनों को सिंप्लीफाइड कर लेते हैं। तो 45 डिवाइडेड बाय 60, तो ये आ गया 0.75। इन दोनों को डिवाइड कर देते हैं तो 72 डिवाइडेड बाय 18, 4, सही। अब हमें निकालना है मोल फ्रैक्शन ए निकालना है, मोल फ्रैक्शन निकालना है बी का, सही। ये आपका रफ वक्त था सारा, ये आप फेयर भी कर सकते हो साइड में अपने पास। तो हमें मोल्स ऑफ ए निकालने हैं, फॉर्मूला हमारे पास है N A divided by N A plus N B, और जब मोल फ्रैक्शन बी निकालने होंगे तो N B divided by N A plus N B. N A की वैल्यू हमारे पास कितनी है, 0.75, एन ए की वैल्यू 0.75 और बी की वैल्यू 4, तो 0.45 डिवाइडेड, इन दोनों को प्लस करेंगे तो 4.75, फिर इन दोनों को डिवाइड कर देंगे, 0.45 डिवाइडेड बाय, ओ सॉरी 0.75 मैंने ऊपर भी मिस्टेक किया, इसको सही कर लेता हूँ, तो 0.75 डिवाइडेड बाय 0.75 डिवाइडेड बाय 4.75, तो आंसर आ रहा है वन, 0.15। ठीक, इस तरह भी यही चीज़ करेंगे। मोल फ्रैक्शन बी के लिए हमारे पास कितने, 4 है मोल, इसको प्लस करेंगे 0.75 को 4 से, तो पहले प्लस करेंगे देन डिवाइड, तो 4.75, तो 4 डिवाइडेड बाय 4.75, तो 0.82, 0.842। पॉइंट के बाद 2 या 3 नंबर इनफ है, सही है। तो ये आपका आंसर आ गया, सही है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, थोड़ा सा डिफरेंट है। सवाल में आपको मेंशन है कैलकुलेट द molarity, molarity निकालनी है और 12% ऑफ यूरिया दे रहा है इस बार, मोली, मोलर मास दे रहा है 60, तो molarity पूछ रहा है, सही, 12% ऑफ यूरिया। ये जो परसेंट में वैल्यू दे रहा है ना, इसका मतलब है ये हमें मास ऑफ सॉल्यूट जो है वो दे रहा है 12, और इसी में अगर मैं निकालूं मास ऑफ सॉल्वेंट, तो 12% अगर यूरिया है तो सॉल्वेंट का जो मास होगा वो 100 माइनस 12 बनेगा, जो आएगा 88। तो मास ऑफ यूरिया आ गया आपके पास, मास ऑफ सॉल्वेंट आ गया आपके पास, molarity निकालनी और मोलर मास आपको गिवन है 60। तो सिंपल फॉर्मूला लगेगा molarity का, molarity is equal to mass of solute multiply by 1000 molecular mass multiply by mass of solvent. Simplified कर लेंगे। मास ऑफ सॉल्यूट आपके पास कितना है, 12 ग्राम मल्टीप्लाई बाय 1000। molar mass हमारे पास 60 है और मास ऑफ सॉल्वेंट हमारे पास कितना है, 88। इसको सिंप्लीफाइड करेंगे, यहाँ 0 से 0 कट गया और कटिंग करें तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व। आपकी मर्जी, आप कटिंग ना करो तो डायरेक्ट भी कर सकते हो, सही। तो ये हमारे पास बच रहा है 200 डिवाइडेड बाई 88। तो थोड़ा आसान करने के लिए मैंने कटिंग करी थी, आपको ना करना हो तो आप ना करो। आंसर आ गया 2.27, 2.27 आ गई हमारी molarity, सही। तो यहाँ पर आके आपकी एग्जाम्पल नंबर 4 भी कंप्लीट हो गए। एग्जाम्पल नंबर 6 पर आते हैं। सवाल दे रहा है glucose is non volatile solution. Glucose क्या है, नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूशन है in water. The glucose solution contain 0.5 moles of glucose. हमें मोल्स बता रहे हैं glucose के। 5.8 moles ऑफ water दे रहा है 20 डिग्री सेंटीग्रेड पे। Determine the lowering vapour pressure, कि कितना प्रेशर चेंज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। If the pressure of pure water is, water का प्रेशर आपको गिवन है, एज्यूमिंग द आइडियल है, सही। सबसे पहले आपको मोल्स ऑफ glucose दे रहा है, तो आप लिख लोगे इसको एन से मोल लिखते हैं, glucose ए पे ले लो, वाटर को बी पे ले लो। फिर आपको टेम्परेचर दे रहा है जिसकी नीड नहीं होगी सवाल में। फिर आपको प्रेशर दे रहा है प्योर वाटर का, तो ये आपका पी हो जाएगा। आपको पूछ रहा है क्या change in pressure delta P, सही। तो आपके पास डेटा हो गया कंप्लीट। आपको एन ए गिवन है 0.15, एन बी गिवन है 5.8, आपको गिवन है पी ओ 17.5 टॉर। आपको पूछ रहा है change in vapour pressure lowering, तो डेल्टा पी पूछ रहा है। अगर आप डेल्टा पी के फॉर्मूले की बात करो तो delta P is equal to P O X two, ये फॉर्मूला है। अब अगर इस फॉर्मूले को अगर आप देखो तो आपको डेल्टा पी मालूम करना है, पी ओ तो पता है लेकिन एक्स टू नहीं पता। तो एक्स टू निकालने के लिए आपके पास फॉर्मूला, अगर आप इसको बी से लिखते हो तो इसको आप बी से लिख लो, एक्स बी, तो आपका फॉर्मूला होगा N B divided by N A plus N B.
क्या हो जाएगा, एन बी की वैल्यू हमारे पास है 5.8 और एन ए 0.15 और ये 5.8। तो इसको पहले ऐड कर लेते हैं नीचे, तो 5.95। अब इन दोनों को डिवाइड कर देंगे, 5.8 डिवाइडेड बाय 5.9, 0.97। सही, ये आ गया, एक्स भी आ गया। अब इस फॉर्मूले को यूज़ करेंगे आप, delta P is equal to P X B. Delta P आपके पास मालूम करने के लिए पी ओ की value seven seventeen point five, X B zero point nine seven five seven four, multiply कर देंगे इन दोनों को, ये आपके पास 17.5 मल्टीप्लाई बाय 0.974, 17.045, 17.045। पीछे यूनिट टॉर्क था, यहाँ पर भी टॉर्क आएगा, जो यूनिट पहले दिया होगा वही आगे भी लिखोगे आप। यहाँ पर एक मैंने मिस्टेक की है तो ये आपको समझा देता हूँ क्या। अच्छा, यहाँ पर हमारे पास जो चीज़ सॉल्यूट होती है, सही, उसको आप बी पे लेते हो तो यहाँ पर आएगा एन बी, और जो चीज़ सॉल्वेंट होगी वो आपके पास किस पे आएगी, ए पे आएगी, तब प्रॉपर होगा, सही, वरना गड़बड़ आएगी। तो ये याद रखना सॉल्यूट और सॉल्वेंट का। तो यहाँ पर आपके पास थोड़ी सिंबल में चेंजिंग आ जाएगी यहाँ पर, तो ये हमारे पास बी है और ये ए है। आगे भी वैल्यू करेक्ट करूँगा यहाँ पर, तो यहाँ पर आएगी वैल्यू चेंज। तो एन बी हमारे पास क्या है, 0.15, इसको सिंप्लीफाइड करेंगे, 0.15 डिवाइडेड बाय 5.95, तो 0.8925, 0.8925। तो यहाँ पर आएगी वैल्यू 0.8925। सॉल्व करते हैं, 17.5। अच्छा, यहाँ पर 0.15 को 5.95 से डिवाइड किया, 0.025 आ रहा है, 0.025। अभी मुझे इतनी बड़ी वैल्यू क्यों आ रही है, इसको करेक्ट कर लेते हैं 0.025, तो यहाँ पर भी वैल्यू आएगी 0.025। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे आप, तो 17.5 मल्टीप्लाई बाय 0.025, तो ये आएगा 0.4375।
सही, तो ये आंसर होगा। सही, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है the vapour pressure of pure liquid at is thirty seven, thirty seven M M of H G दे रहा है into a mixture of an other liquid B to make a solution. कि एक लिक्विड को बी लिक्विड के साथ मिलाया, vapour pressure of A of the solution is found to be, A का वेपर प्रेशर भी आपको गिवन है 33, calculate the mole fraction of A assuming it obey Raoult's law. तो डेटा आपको प्रेशर गिवन है ए गैस का पी थर्टी सेवन एम एम, ये आपका पी ओ। फिर आपको सेकंड गैस का जो प्रेशर गिवन है P B thirty three M M H G. आपको क्या पूछ रहा है, मोल फ्रैक्शन ऑफ ए पूछ रहा है। सही, टेम्परेचर दे रहा है लेकिन उसकी कोई नीड नहीं है। सॉल्यूशन पे आते हैं। अगर मैं फॉर्मूला पीछे देखूं तो डेल्टा पी का फॉर्मूला पी ओ एक्स टू था, तो आपके पास पी ओ है, डेल्टा पी नहीं है, एक्स टू आपको मालूम नहीं करना, तो इसलिए आपके पास इस बार दूसरा फॉर्मूला मैंने लिखा था P is equal to P O X one, ये फॉर्मूला लगेगा। तो एक्स वन लिखो या इसको ए से लिखो। तो आपके पास पी पता है, पी ओ पता है, आपको क्या मालूम करना है, एक्स वन। तो पी की वैल्यू 33, इसकी 37।